हेलो फ्रेंट्स वेलकम सी ओल इंजार्विस केमपस आज यहां पर हम बात करने वाले एक नए और रिन्यूवबल एनर्जी सोर्स के बारे में कौन सा वाला होगा यह रिन्यूवबल और नया वाला यानिकि अब तक हमने तो विंड भी एक देख लिया यस पर आप लोगों ने एक और यहां पर एनर्जी सोर्स से जिसको आप तक हमने नहीं दिखा है कौन सा वाला एं आन णि streed से अए एनर्जी से आने वाली एनेरजी यह संसे फीडिया मिल सकतीया अब संसे हमारी संसे हमारी बॉड़ि को वीटमिन से मिलता है या फिर आप लोगों ने ऐसे भी पर इसके अलावा भी एक source of energy है हमारा solar इसमें से अभी समझो यह जो solar energy है वो हमें 5 billion years से हमें मिलती आ रही है और आगे 5 billion years और मिलने वाली है तो यह जो energy है वो कैसे यूजर कर सकते है और उसका क्या यूज होता है। यहाँ पर हम सम्झो कि हमारा जो एक्मोस्पियर है वो जो सोलर एनरजी वो आता है वह आदा एबस कर लेता है और आदा ही हमारे तक आने देता उसमें भी यहाँ पर जो सोलर एनरजी यूज कर सकते कैसी यूज करेंगे और क्या होता है हुए यहाँ थे कि अगर यहां पर एक गंटे तक अगर समझो कोई जगा पे या फिर एक दिन के अंदर हम कितनी अनरीघी यहां पर जनरेट कर सकेंगे सोलर से तो कि सोलर यानि की संसे संसे आनी वाली energy उसमें से तो यह energy जो आती है यानि कि सब जो सन जो है वो क्या करता है तो कि heat करता है हीट देता है हमें जैसे कि हम दीन के 12 बज़े अगर हम निकल दे रास्ते के उपर और sun से हमें अगर sun के नीचे खड़े रहते तो हमारा सरीर गरम होने लगता है हमें घर्मी लगती है नु यह हम समझ के कि हीट इनरजी आती है इसके अलावब बहुत कुछ एम इंट एंवर्ट करते सी सब्सक्राइब बावड बात करते हैं एक डिक एक्टिविटी कर लेते हैं कौनसी वाले एक्टिवीटी लेते हैं कि दो कॉनिकल फ्लास्क ciao finee को हम एक कोनिकल फ्लास्क को हम क्या कर रहें ब्लाक फिलम से उसको यहाँ पर टैब आड़eksा कोज़िसर में एक डिंदिनर अब कि दोने के इंदर उन वाटर ही कॉनिकल फ्लास्क का वाटर जो होगा वो हीट होगा यानि की गरम होगा अब्यस्ली डाइरेक्ट्सन के प्रेजंस में रख रहे तो वह गरम तो हो गई होगा पर अगर थर्मोमेटर की साथ यहां पर थर्मोमेटर के यूजिंग से अगर दोनों का टेंपरेचर नौट किल्क कि वाज़से जो सुलरर एडिशन है वहां पर यहां पर ज्यादा अब्स होती है और ज्यादा की वज़शन धीसी से हम यूजट हो और यहां पर इंस्ट्रुमेंट यूसे करते एक्त वह उनिस हो गया solar जैसा होता है, और उससे बिचे एक reflecting mirror रहता है और इससे एक transparent mirror रहता है और जो भख्सा रहता है वो Black color का रहता है, और ऋहीं भख्से के अंदर एक यहां पर pot रखाओवा होता है एक-जरली pot नहीं गह उसकते हैं, श्मॉल-वक्स भी गह उसकते हैं जिसके अंदर हम खाना पकाने के लिए रखते हैं तो यहां पर रिफ्रेक्टिंग मिरर से रिफ्रेक्ट होते हैं कहां पर तो कि वह बॉक्स के अंदर और यहां पर प्लेन मिरर रहता है इक यहां पर ओक्से के इंदर सरे नेंदर रिफ्रेर के लिप्सूर्य रहता है उसके वहां पर expendog यहां पर आप gust के आप को युज करने वाला वह यहां पे हमने देख लिए अभी सेकेंड परपस क्या था हमारा सेकेंड पर पस था सोलर की हीटिंग एनर्जी को convert करने का था electricity में कैसे करेंगे और उसमें क्या होता है वह जानेंगे हमारे next वीडियो में Thank You